कॉंक्रीट के जंगल में सिसक्ती इंसानियत या यू कह लिजिए अपनों के शहर में बेगानों सा हाल नमस्कार मैं पंकज आप सबका स्वागत है धा ग्लोबली न्यूज अपडेट्स और बीबीसी 24 इंटु 7 में शिम बंगाल के सिलिगुरी शहर के तिन नमबर वाड गुरुम बस्ती में एक सबजी विक्रेता जिनका नाम है भिखारी सहनी उनकी धर्म पत्नी सबजी बेस्ते बेस्ते सरक पे ही स्वर्ग सिधार गई आज उनके परिवार में कोई नहीं है जो उनका देखरेक कर सके और उनकी स्थिती ऐसी हो गई है असाध्य बिमारी के कारण असाध्य रोग के कारण कि आज वह अपने जिन्दगी में कोल लेकर के चल पाने में भी असमर्थ हैं यहां तक कि एक गिलास पानी भी पी सके वो इसके लिए भी उनके पास शारिरिक छमता नहीं बची है, ऐसे में हमारी वरिस्ट पत्रकारिता दीदी शर्मिला प्रधान जी का ध्यान उन पे गया, और उन पे जाने, जब वहाँ उनसे वारतलाब की, तो पता चला कि उन्हें डिसेंट्री डाइडिया का प्रॉब्लम हो चुका है, जो भी चीज वह खाते हो पच्टा नहीं है, ततप शात वहाँ आसपरोस के लोगों से, आसपरोस के सबजी विक्रताओं से वारतलाब करके उ आते, और आपके परोसी होने के नाते, क्या इनका मदद नहीं कर सकते थे, आप इनको होस्पिटल में दाखिला नहीं करवा सकते थे, तो उन लोगों का कहना था, आसपरोस के सबजी विक्रताओं का कहना यह था, कि दिदी एक पल के लिए चलो मैं आपकी बात को मान करके इ तो उसके बाद इने कौन देखेगा, किसके पास इतना वक्त है कि इनके लिए होस्पिटल आना जाना करेगा, मतलब कि दिदी कहने का तातपड़ी यह है, आज समाज के तमाम लोग इस कॉंक्रिट के जंगल में तमाम उन्ठेकेदारों से यह सवाल करती है, सवाल पूछती मतलब लोग मरे तो मरे, लेकिन कोई किसी को मदद करने के लिए आगे ना आए, इस तरह का स्वार्थ भरी नगरी में क्या फायदा बड़ी बड़ी बातों का। इस व्यक्ति बिसेश पे भिखारी सहनी के उपर पड़ा, तो यह NGO जो है सराहनिय कार्य किया, और सराहनिय कार्य करके, इन्हें पहले साफ सफाई करके, इनका दाढ़ी वेगेरा बना करके, इनको हॉस्पीटल में दाखिला कराया, और भर्ती के पश्चात अब तक का सूरत हाल यह है, इस्थिति यह है कि वह सारीरिक रूप से पहले से अच्छा महसूस कर रहे हैं और उनकी इलाज चल रही है, यह वेक्ति का घर है न ठीकाना, वही फुटपात, एक चौकी है उनका आशियाना, समाज के तमाम उन लोगों को इस पिसह पर सोचना चाहिए, कैसे हम कैसे इस समाज में एक अलग पहचान और इंसानियत को बचा करके लोगों का मदद करने का भी एक भावना को उत्पन करके समाज में ऐसा संदेश दे, तो जुरे रहे हमारे साथ, ऐसे ही अपडेट्स ले करके हम पुना मिलेंगे आपके साथ, आप सब का दिन शुब हो, और साथ में मैं अपने चैनल के सौजने से आप सबों से नर्मनी वेदन करेंगे, कि आप ऐसे लोगों को मदद कीजिए, आईए हाथ बढ़ाएं आगे, और ऐसे सिसकती जिंदगियों को कॉंक्रिट के जंगल में भी चेहरे पे एक मुस्कान दे सके, धन्यवाद, नाम ग्या है, भीखारी सहानी, भीखारी सहानी, नाम आपका कोई नहीं है, अब आप थोड़ा क्या करते थे आगे, आपको आपको आपका बीमर क्या है, बीमर क्या है, आपको हिमार को यह एक फान नहीं पसता, अचला पहता होता है, खाते खाते यह सह होता है, because it is not digested? कुछ भूख भी नहीं लगता है, तो आपको हम थोड़ा सापसुप करके रहरे निजी जाएंगे, हाँ, थोड़ा रूखिये, बुलाये हैं सभी को तो हस्पीटल जाना पड़े जा यहां बेटने से आच्छा नहीं होगा खीके ओपीज फिली जै थोड़ा ओरेस पिली जै अभी मैंने ओरेस लाके दे दिया कैसा लग रहा है ऊपका सरीर में थोड़ा अच्छा होगा बडी में अच्छा होगा अवस्पीटल हे जाएंगे अचार थीके ठीके तर्फ प्रबिशन एंजी बड़ा आज यो खबर सुने रहाट हो यो खबर आपलाइब अच्छार अभई नहीं जी एचार पिस पंडिशन के करनेमबर करिभब गारीने तर्फ का यो खबर सुमने करेंजी नने कमेंद करेंकर मेंबर मेंद नेकर। रहने में कि आप से ओपना के दोड को तो आप डिचल को अर्षी कर सब्सक्राइब परोगें जोसे करें इप आले कम आप अपना आप कर आप से कुआ है, तो आप आप। कि अल्ब कर दो सुक ना बढ़ा अरो ना चेतर धा ने अब्लेश निच पर कतव अच्छे पर शब्सपी नियु में अधीट में यूर हो जी थाकति पूर्ब। अपना गर मोंचा कि कुछी आश्रम मोंचा आनी चेस्टा गर्चा धन्यवाई